Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
सिड, हमें माफ कर दो, लेकिन हम तुमसे शादी नहीं कर सकते।
यू आशी की बच्ची, तुमने मेरे प्लान की धज्जियां उड़ा दी। छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें।
तुम क्या कह रही हो आशी?
हम सही कह रहे हैं सिड। सिड, हम जानते हैं कि तुम तुम बहुत अच्छे लड़के हो और हम ये भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि तुम हमसे बहुत प्यार करते हो, लेकिन हमारी जिंदगी में हमारे लिए बाबा से बढ़कर और कोई प्यारा नहीं हो सकता है। और किसी और के प्यार को पाने के लिए अपने बाबा का प्यार नहीं खो सकते। किसी और के हाथ को थामने के लिए अपने बाबा का हाथ नहीं छोड़ सकते। उन बाबा का हाथ जिन्होंने हमारा साथ तब दिया जब हम जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे थे। अपने बेटे को छोड़कर वो हमारी तरफ आए, हमारा हाथ थामा, हमारी जिंदगी बचाई।
आज हमारी जिंदगी बाबा की जिंदगी है। वो हमारे पिता है, एक ऐसे पिता जो हमारे लिए सबसे लड़ जाते हैं, और हम भी उनके लिए लड़ेंगे, उनको कभी हारने नहीं देंगे। वो हमसे बहुत प्यार करते हैं, हमारे सगे पिता से भी ज्यादा। अगर कोई हमसे पूछेगा ना कि पिता कैसे होते हैं, तो हम कहेंगे कि जैसे हमारे बाबा है ना, वैसे होते हैं। हमारे बाबा ने कभी भी हमारा सर झुकने नहीं दिया सिर, और ये एक बेटी का वादा है कि वो भी अपने बाबा का सर कभी झुकने नहीं देगी। हमें जैसी जिंदगी मिली है ना, हम सर आंखों पर रख के जिएंगे, नाज से जिएंगे, उफ तक नहीं करेंगे। हम अपने बाबा को छोड़ के कहीं नहीं जाएंगे सिड।
मैं जानता हूँ तुम्हारे बाबा तुम्हारे लिए सब कुछ है, बहुत अच्छे हैं, लेकिन आशी मैं इतना बुरा तो नहीं कि तुम मेरे प्यार को इस तरह ठुकरा रही।
सिड, हमने कब कहा तुम बुरे लड़के हो? तुम बहुत अच्छे हो, बहुत काबिल इंसान हो, बहुत सच्चे इंसान हो। बल्कि हम तो कहते हैं कि किस्मत वाली होगी वो लड़की जिससे तुम्हारी शादी होगी। लेकिन लेकिन हमारे पास वो किस्मत नहीं है सिड। हम जानते हैं तुम सब लोगों को हमारी बहुत परवाह है, बहुत फिक्र है, पर हमारा यकीन मानो, हम अपनी जिंदगी से बहुत खुश हैं सिड।
खुश नहीं हो तो ये हंसी या खुशी बस एक छलावा है। आशी, तुम्हें किसी के साथ की जरूरत है या तुम्हें किसी के प्यार की जरूरत है?
सिड, हमें किसी के प्यार की, किसी के साथ की कोई जरूरत नहीं है। अगर तुमने हमसे कभी भी प्यार किया हो, एक पल के लिए भी प्यार किया हो ना, तो हमारे खातिर सिड हमारी जिंदगी से दूर चले जाओ और कभी हमारे पास मत आना।
उस बच्चे से चिट्ठी तो भेजी थी अमृता आंटी के घर पे, तो घर से कोई आया क्यों नहीं? यहाँ आशी की ये लव स्टोरी देखने के लिए। आशी ने तो मेरे प्लान के चिथड़े फाड़ दिए, पर अमृता आंटी वो चिट्ठी पढ़ने के बाद भी नहीं आई, क्यों? क्या हुआ अगर वो नहीं आ सकी तो? सबूत तो उनके पास पहुंच सकता है ना।
कि हम जानते हैं हमने आपको बहुत तकलीफ पहुंचाई है, मगर मगर हमारी कोई गलती नहीं थी। प्लीज हमें माफ कर दीजिए। हम आइंदा से आपको शिकायत का कोई मौका नहीं देंगे।
क्या चल रहा है निधि? एक काम ढंग से होता नहीं है तुमसे।
माँ, हमने क्या किया?
फोन दिए थे ना चार्जर पर लगाने के लिए, फोन बंद पड़ गया हमारा तुम्हारी वजह से।
सॉरी माँ, वो
पता नहीं क्यों देते हैं तुम्हें कोई भी काम।
तो ठीक है,
हम ठीक है। अच्छा निधि, हम क्या सोच रहे हैं ना, आज एक नया दिन है तो एक नए मूड के साथ शुरुआत करें आज हम सबके लिए अपने हाथों से कुछ स्पेशल बनाते हैं।
क्या? वाह, तू खाना बनाएगी? दी, तेरे हाथ का तो हर खाना स्पेशल होता है। जा जा जल्दी बना, हमारे पेट में तो अभी से ही जिराफ और हाथी दोनों की फाइट शुरू हो गई है। <laughs> चल चल चल।
वी, निधि, बाबा, काकी माँ, आ जाइए, नाश्ता बन गया है। हमारे बाबा ने कभी भी हमारा सर झुकने नहीं दिया सर। ये एक बेटी का वादा है कि वो भी अपने बाबा का सर कभी झुकने नहीं देगी।
अरे बाबा आप आ गए, आइए ना बैठिए। बाबा, आज हमने सबकी पसंद का नाश्ता बनाया है, आप खाइए और खा के हमें बताइएगा कैसा लग रहा है।
हम ले लेंगे।
नमस्ते आंटी, नमस्ते अंकल।
अरे नमस्ते, बेटा, आओ बैठो।
नमस्ते बेटा, नमस्ते।
इतना सन्नाटा क्यों है भाई? मैंने इतना बड़ा बॉम्ब ब्लास्ट किया, उसकी गूंज तो डोर तक सुनाई देनी चाहिए थी। इतनी अच्छी फोटोग्राफी की थी मैंने आशी की टेम्पल वाली शादी की, आंटी को भी भेजी थी, पर यहाँ तो सब इतने ठंडे। अरे इनका खून क्यों नहीं खौल रहा? अ, अमृता आंटी, मुझे ना एक ज़रूरी फ़ोन कॉल करना था, पर मैं मेरा फ़ोन ही रूम में भूल गई, तो प्लीज़ आप एक मिनट के लिए अपना फ़ोन देंगी?
नहीं, माफ करना बेटा, हमारा तो फोन ही खराब है। वो फोन की बैटरी होती है ना, वो चार्ज ही नहीं हो रही है, तो फोन बंद पड़ा है हमारा। सॉरी।
धत तेरी की, मतलब इन्होंने मेरी भेजी हुई तस्वीरें देखी ही नहीं। आशीष शर्मा अंकल का कॉल है।
एक मिनट, हम हाथ।
आशी, हो सकता है कि शोरूम में कोई जरूरी काम आ गया हो। रुको मैं स्पीकर पे डाल देती हूँ।
जी सर।
आशी बेटा, मुझे सेल्स रिपोर्ट नहीं मिल रही है, कहाँ रखी है तुमने फाइल्स?
सर वो आपकी लेफ्ट साइड में जो फाइल्स रखी है ना, उसमें थर्ड नंबर की फाइल है।
हाँ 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 बेटा, मिल गई मिल गई मिल गई। अच्छा ये बताओ बेटा, तुम कितनी देर में शोरूम पहुंच रही हो? आशी अब शोरूम नहीं आएगी।
जी सर, वो हम अभी ये जॉब कंटिन्यू नहीं कर सकते, हमारी कुछ मजबूरियां हैं जिसकी वजह से हम ये काम अब और आगे नहीं कर सकते।
सिड मेरी बात सुनो बेटा। सिड, अचानक तुम इस तरह सब कुछ छोड़कर, नहीं नहीं सिड बेटा, हम तुम्हारे बगैर ये सब कुछ नहीं संभाल पाएंगे।
आप टेंशन क्यों ले रहे हो? मैं हूं ना। मैंने सब डिटेल्स आपको मेल कर दी हैं, सब फाइल ऑफिस में रखवा दी हैं, आपको काम की तरफ से कोई टेंशन नहीं होगी। प्लीज रिलैक्स रहिए।
सिड बेटा कुछ तो बताओ क्या हुआ है? पहले तुमने आशी को शोरूम में आने से मना कर दिया, अब तुम खुद सब कुछ छोड़कर जाने की बात कर रहे हो। कहीं आशी और तुम दोनों के बीच में कोई नोकझोंक या लड़ाई झगड़ा जिसकी वजह से तुम दोनों नाराज हो?
लड़ाई झगड़ा ये सब तो अपनों के बीच होता है ना, गैरों से हम क्या ही शिकायत करें। आप इधर आइए, बैठिए।
अरे बेटा कैसे बैठूं, तूने मुझे इतना बड़ा टेंशन दे दिया। क्यों, क्यों कर रहा है तू सब कुछ ऐसा? कुछ तो कुछ तो बता बेटा, खुल के बता मुझे, हुआ क्या है?
पापा, और ये बात आप भी जानते हो और मैं भी कि आशी के साथ मेरा कोई रिश्ता नहीं। वो एक ऐसे बंधन में बंधी है जो उसके सिवा किसी को नजर ही नहीं आता और ना ही वो उस बंधन को तोड़ सकती है। पापा, जब कोई इंसान मुसीबत में होता है ना, तो हम उसकी हेल्प तभी कर सकते हैं जब उसे हेल्प चाहिए हो। ज़बरदस्ती किसी की हेल्प नहीं की जाती। तो बस मैंने सोच लिया है, मुझे यहाँ से दूर जाना है, आशी को अपने दिल से निकालना है।
आशी बिटिया,
अरे बाबा आप वहां क्यों खड़े हैं? अंदर आइए ना।
कॉलेज की तैयारी, तो कॉलेज जा रही है?
हाँ बाबा, हमने ना मॉर्निंग क्लासेस स्टार्ट कर दी है अभी।
लेकिन बेटा तूने काम क्यों छोड़ दिया? सब कुछ ठीक तो हो गया था, फिर क्यों?
वो दरअसल ना हमारे एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं अभी, हमें पढ़ाई की बहुत फिक्र हो रही है। हमें ऐसा लग रहा है अगर हमने एग्जाम्स में अच्छा नहीं किया ना तो हमारा पूरा साल खराब हो जाएगा। और ये काम वाम के चक्कर में पढ़ाई पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे पा रहे।
आशी, तू जानती है ना बेटा कि हम तेरी खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। बेटा हम देख रहे हैं कि तू खुश नहीं है।
नहीं बाबा, ऐसा कुछ नहीं है, हम तो बस कॉलेज जाने के लिए थोड़ा।
देख, अगर तू कॉलेज जाएगी, स्टोर का काम छोड़ देगी, तो अपने सहयोगियों को, अपने ग्राहकों को, शर्मा जी को, सिद्ध को, इन सबको याद नहीं करेगी? भाई क्या है कि अगर तू स्टोर नहीं जाएगी तो तेरे ग्राहकों का क्या होगा जो सिर्फ तेरी पसंद का कपड़ा लेने आते हैं?
अब हमें और किसी के बारे में भी कुछ नहीं सोचना है, हम सिर्फ अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना चाहते हैं। हम जब पढ़ाई करेंगे ना, हमें किसी की कोई याद नहीं आएगी।
ठीक है,
जय श्री राम।
जय श्री राम।